हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
Amethi जनपद में केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी की पहल पर 2 हाईटेक railway station बनाने की मिली स्वीकृति। जिलाधिकारी इंद्र विक्रम सिंह ने बुजुर्ग की आंखों का कराया इलाज, बुजुर्ग की आंखें हुई स्वस्थ। एएमयू के इंजीनियरिंग छात्रों में क्रिकेट मैच के दौरान मारपीट, विश्वविद्यालय प्रॉक्टर ने पुलिस से जांच कराने की जारी किए निर्देश। लखीमपुर के नीमगांव में अचानक कार में लगी आग, स्थानीय निवासियों की मदद से आग पर पाया गया काबू। चंदौली सदर कोतवाली पुलिस ने करीब 462 ग्राम हीरोइन की जब्त, एक आरोपी हुआ गिरफ्तार। नमस्कार, मैं हूं मयूरी श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं prime tv. शुरू करते हैं उत्तर प्रदेश की बड़ी खबरों के साथ। मैनपुरी लोकसभा चुनाव पर उपचुनाव के बीच समाजवादी पार्टी शिवपाल सिंह यादव को अपने पाले में लाने की पूरी कोशिश कर रही है। इन सब के बीच सपा प्रमुख ने एक तस्वीर ट्वीट कर सभी कयासों और अटकलों पर रोक लगा दी है। अखिलेश यादव द्वारा ट्वीट की गई तस्वीर में मैनपुरी उपचुनाव में सपा प्रत्याशी डिम्पल यादव, चाचा शिवपाल सिंह यादव और उनके बेटे आदित्य यादव नजर आ रहे हैं। तस्वीर ट्वीट कर अखिलेश ने लिखा, नेताजी और घर के बड़ों के साथ मैनपुरी की जनता का भी आशीर्वाद साथ है। लखनऊ के शक्ति भवन पर विद्युत कर्मचारी संयुक्त संघर्ष समिति के तत्वाधान में सत्याग्रह प्रदर्शन किया जा रहा है। इस सत्याग्रह प्रदर्शन में उत्तर प्रदेश के कई जिलों में से सैकड़ों इंजीनियर और कर्मचारी एकत्रित हुए हैं। सभी कर्मचारियों ने अपनी मांगों को लेकर शक्ति भवन में शांति प्रदर्शन करते हुए सरकार से 15 सूत्री मांग की है। जानकारी के मुताबिक संगठन की तरफ से प्रदीप वर्मा ने बताया कि निजीकरण, पुरानी पेंशन बहाली और कर्मचारियों पर हो रहे उत्पीड़न को लेकर उनकी मांगे पूरी नहीं हुई तो 29 नवंबर को अनिश्चितकालीन प्रदर्शन होगा।
आज लखनऊ के शक्ति भवन में विद्युत कर्मचारी यहाँ पर एक सत्याग्रह में शामिल हुए हैं। हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि किस वजह से वो यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं, क्या उनकी मांगे हैं सरकार से, किस वजह से यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं, क्या कारण है।
मैं प्रदीप वर्मा, वरिष्ठ उपाध्यक्ष, उत्तर प्रदेश बिजली मजदूर संगठन से हूँ। यहाँ पर आज सत्याग्रह आंदोलन है। यहाँ पर ये हमारी प्रदेश व्यापी हड़ताल है। यहाँ पर हमारी कई मांगे हैं, जैसे कि हम लोगों का निजीकरण का विरोध, हमारे चेयरमैन साहब, हमारे ऊर्जा मंत्री जी निजीकरण का हम लोग विरोध करने के लिए आए हैं। निजीकरण पर चाह रहे हैं कि ये पूरी तरीके से निजीकरण हो जाए और पुरानी पेंशन व्यवस्था भी जो है बहाल की जाए, क्योंकि और ERP का जो घोटाला हुआ है उसकी भी जांच कराई जाए। बहुत से ऐसे मुद्दे हैं जो कि हम लोग यहाँ पे प्रदेशव्यापी हड़ताल है, यहाँ सत्याग्रह के लिए किए हैं। अगर सत्याग्रह नहीं होगा उसके बाद हम लोग यहाँ आगे चल के 29 तारीख को हम लोग अनिश्चितकालीन हड़ताल करेंगे यहाँ पर।
तो विद्युत विभाग में निजीकरण के लिए इस तरह का सत्याग्रह किया जा रहा है। यहाँ पे लोग पूरे प्रदेश से इकट्ठा हैं, बिजली विभाग के कर्मचारी हैं, यहाँ पे जूनियर इंजीनियर हैं, यहाँ पे अवर अभियंता, अधिशासी अभियंता से लेकर के सारे प्रमुख अधिकारी यहाँ पर मौजूद है। हमारे साथ कुछ और लोग बात करने के लिए, हम उनसे जानेंगे कि निजीकरण का जो विरोध हो रहा है, क्या समस्याएं निजीकरण होने से आप लोगों को आएंगी और किस वजह से आप लोग यहाँ पे इकट्ठा हुए हैं।
निजीकरण से सबसे बड़ा नुकसान ये होगा कि हमारे प्रदेश के जितने भी विद्युत उपभोक्ता हैं उनको अभी मौजूदा दर में जो सस्ती बिजली मिल रही है वो उनको महंगी बिजली मिलेगी और जितने भी व्यवस्थाएं हैं अभी उपभोक्ताओं को के लिए निकाली गई है, जो उनके सहयोग के लिए निकाली गई है, उनमें कई सारे अमेंडमेंट हो जाएंगे, जिससे हमारे सबसे ज़्यादा इस चीज़ से सफ़र करने वाले लोग विद्युत उपभोक्ता होंगे। सबसे ज़्यादा तो ये सबसे पहला काम तो ये होगा कि जो बिजली की दरें हैं उनमें काफ़ी हाइक कर दी जाएंगी बिजली के दरों में, जिससे गाँव ग्रामीण क्षेत्र के लोगों को सबसे ज़्यादा समस्या होगी। और इसी मुद्दे पे आज हम सभी वर्ग के अभियंता, सहायक अभियंता, अवर अभियंता और सहायक वर्ग के लोग, TG2 सभी लोग इकट्ठा हुए हैं इसका विरोध करने के लिए। और हमारी यही मांग है कि निजीकरण को पूरी तरह से इस को प्रदेश में किसी भी तरह ना लाया जाए और विद्युत उपभोक्ताओं के हित में जितनी भी विद्युत विभाग अपने स्तर से जितनी भी सहायता कर सकता है, जो भी उपभोक्ताओं के सहयोग से कर सकता है, बस बेहतर विद्युत आपूर्ति करने में और उपभोक्ताओं को सहयोग करने में उस दिशा में और अधिक प्रयास किए जाए।
ये जो हड़ताल चल रहा है, प्रदेशव्यापी हड़ताल आप चला रहे हैं, कितने दिन का रहेगा, किस तरीके से?
आज 17 तारीख को शक्ति भवन में हम सभी स्तर के लोग इकट्ठा हुए हैं और हमारा जो नोटिस है वो शक्ति भवन में सभी वर्ग के अभियंताओं को दे दिया गया है। अगर ये मांगे हम लोग की पूरी नहीं हुई तो 29 से हम लोग अनिश्चितकालीन हड़ताल पे जा रहे हैं।
ये निजीकरण का विरोध हो रहा है, जिस तरह से बिजली विभाग के जो मंत्री हैं उन पर ये आरोप लग रहे हैं और जो विभाग के बड़े कर्मचारी हैं उन पर ये आरोप लगाए जा रहे हैं कि निजीकरण का जो विरोध हो रहा है और जो कर्मचारियों के ऊपर तत्काल कार्रवाई कर दी जाती है बिना जाने समझे, उसके ऊपर ये पूरी तरीके से सत्याग्रह देखा जाए तो पूरे प्रदेश के लोग यहाँ पे इकट्ठा हैं। अब इनकी मांगे हैं, अगर इनकी मांगे पूरी नहीं होती तो 29 तारीख से ये कार्य बहिष्कार करने का और आगे इसका वो बढ़ाने का ये जिम्मा लेंगे। अब आगे देखना होगा कि आखिर उत्तर प्रदेश सरकार विद्युत कर्मचारियों के लिए क्या कदम उठाती है। कैमरामैन विजय के साथ रितेश श्रीवास्तव, prime TV, Lucknow.
अलीगढ़ में एएमयू के नदीम तरीन हॉस्टल में इंजीनियरिंग के छात्रों में क्रिकेट खेलने के दौरान विवाद हो गया। आपको बता दें कि एक छात्र ने दूसरे छात्र के सिर में क्रिकेट के बैट से हमला कर दिया, जिसके बाद छात्र गंभीर रूप से घायल हो गया, जिसके विरोध में छात्रों ने यूनिवर्सिटी का गेट बंद कर दिया। यूनिवर्सिटी प्रॉक्टर ने पुलिस को सूचना दी। वहीं आरोपी छात्र के खिलाफ पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर लिया है। वहीं हमला करने वाले छात्र को तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया है। गुस्साए छात्रों ने यूनिवर्सिटी के गेट को बंद कर विरोध प्रदर्शन शुरू कर दिया। छात्रों का कहना है कि हमला करने वाले छात्र को तत्काल रेस्टिगेट किया जाए। सिविल लाइन थाना इलाके के एएमयू कैंपस की घटना।
क्रिकेट खेलने को लेकर दो स्टूडेंट्स में विवाद हो गया है। इसमें एक स्टूडेंट द्वारा दूसरे स्टूडेंट्स को पीट दिया गया है। इसमें जो आरोपी पक्ष है उसे तत्काल हिरासत में लिया गया है, उसके विरुद्ध अभियोग पंजीकृत कर दिया गया है। अन्य विधिक कार्रवाई प्रचलित है।
भाई बीटेक सेकेंड ईयर में है, जिसका नाम साजिद है, वो नदीम तरीन का रेजिडेंट है। उसको एक लड़का जो कि शोभित है, उसके द्वारा उसके बेड से क्रिकेट खेलते हुए कुछ बैट से उसके सर पे कई बार चोट मारी गई, जिसकी वजह से वो गंभीर रूप से बीमार है। इस टाइम जेएनएमसी में एडमिट है। डॉक्टर ने कहा है कि 24 घंटे का भी कुछ पता नहीं है। उसकी हालत बहुत ज़्यादा नाजुक है। हम डिमांड आईसीयू में है वो, उसके स्कल फ्रैक्चर बताया, स्कल इंजरीज है, इंटरनल ब्लीडिंग हुई है।
नदीम तजीन हाल में क्रिकेट हो रहा था। उसी क्रिकेट के दौरान में दो लड़कों के बीच में झगड़ा हुआ। एक लड़के ने दूसरे को, जिसका नाम साजिद है, उसके सर पे बैट से और किसी और चीज़ से जो है वार किया, जिसकी वजह से वो बहुत ही सीरियसली इंजर्ड हो गया और उसके सर में चोट आई है। उसको मेडिकल कॉलेज पहुंचाया गया। मेडिकल कॉलेज में वो एडमिट है। उसकी कंडीशन सीरियस बताई गई है, हमको जो बताया है।
बिजनौर में सहबाजपुर थाना शिवाला कला में अवैध रूप से संचालित मेडिकल स्टोर पर नशे के विरुद्ध चलाए जा रहे नया सवेरा अभियान के तहत पुलिस और औषधि निरीक्षक की संयुक्त टीम ने अवैध रूप से संचालित मेडिकल स्टोर पर छापेमारी की। छापेमारी के दौरान मेडिकल स्टोर के संचालक को गिरफ्तार किया है। इसके साथ ही मेडिकल से भारी मात्रा में टीम ने नशीली और प्रतिबंधित दवाएं बरामद की हैं।
आपके माध्यम से पूरे जनपद में ये संदेश दे देना चाहते हैं कि किसी भी दशा में ऐसे लोगों को बख्शा नहीं जाएगा जो युवा पीढ़ी में ये नशे का जहर बेच रहे हैं। उनके खिलाफ कठोर वैधानिक कार्रवाई की जाएगी। हमारी अभिसूचना संकलन लगातार जारी है और ऐसे हर मेडिकल स्टोर पर जहां इस प्रकार की प्रतिबंधित दवाएं नशे के उद्देश्य से बेची जा रही हैं, हम छापा मारेंगे और कड़ी कार्रवाई करेंगे। इसमें हमारे ड्रग इंस्पेक्टर महोदय का भी काफ़ी सहयोग है, उन्होंने पूरी लगातार हमारा सहयोग कर रहे हैं और पुलिस और ड्रग इंस्पेक्टर और अन्य सभी संस्थान एक दूसरे के साथ समन्वय करते हुए हम इनके खिलाफ अपने नया सवेरा अभियान के अंतर्गत, जैसा कि माननीय मुख्यमंत्री महोदय ने निर्देशित किया है कि जिले की जो युवा पीढ़ी है उसको नशे से बचाना, तो माननीय मुख्यमंत्री और शासन के निर्देशानुसार हम अपनी कार्रवाइयाँ जारी रखेंगे।
खबर गाजियाबाद से है, जहां जिला कारागार बंदियों की HIV जांच की गई, जिसमें 140 कैदी पॉजिटिव और कुछ में टीबी के लक्षण मिले हैं, जिसके बाद जेल प्रशासन ने हड़कंप मच गया। सभी पॉजिटिव कैदियों को एड्स कंट्रोल सोसाइटी में भर्ती कर इलाज कराने के निर्देश जारी हुए हैं। जेल अधीक्षक आलोक कुमार ने बताया कि संक्रमित सिरिंज के इस्तेमाल से कैदियों में संक्रमण का खतरा बना रहता है। उन्होंने बताया कि 17 कैदियों में टीबी के लक्षण मिले हैं, जिनका अलग आइसोलेट वार्ड में भर्ती कर इलाज किया जा रहा है।
ये रिपोर्ट पॉजिटिव आई है, मतलब ये सामान्यतः ये फिगर है, ये इतने यहाँ पे रहते हैं लगभग 125 से 150। और जो भी नया बंदी दाखिल होता है जेल में उसकी HIV जांच होती है पहले, और एक आध बंदी निकलते रहते हैं, तो वो सामान्यतः जो है ये संख्या 125 से 150 हमेशा बनी रहती है। और जैसे ही ये डिटेक्ट होता है इसको ART centre हम रजिस्ट्रेशन करा के इनका ट्रीटमेंट चालू कर देते हैं। तो इसमें एक आध आते रहते हैं, एक आध छूटते रहते हैं, तो ये लगभग फिगर हमेशा की है। इसमें कोई घबराने की ये सामान्य बात है, जैसे जनपद में है वैसे, क्योंकि जेल में जो नशे में और इस तरह के जो ब्लड डोनेट करते हैं या नशा करते हैं, सीरिंज से यूज़ करते हैं, उनमें आप आसानी से ये फैलती है। तो ये वही संख्या है जो 140 लोगों का ट्रीटमेंट चल रहा है यहाँ से।
Amethi जनपद में विकास का काम तेजी से हो रहा है। आपको बता दें कि Amethi सांसद स्मृति ईरानी की पहल पर 2 रेलवे स्टेशन को हाईटेक बनाया जा रहा है। वहीं अब जिले के 2 रेलवे स्टेशनों पर सुविधा और संसाधन से लैस होने के बाद दोनों स्टेशन न सिर्फ ट्रैक के आकर्षण स्टेशनों की श्रेणी में शुमार होंगे, बल्कि स्टेशन पर यात्रियों को विश्व स्तरीय सुविधाओं का भी लाभ मिलेगा। रेल प्रबंधन की ओर से स्टेशन को सुविधा से लैस करने के प्रस्ताव को स्वीकृति प्रदान कर दी गई है।
निहालगढ़ स्टेशनों पर कुछ गाड़ियों का ठहराव है, उनको किया जा रहा है। प्लेटफॉर्म नंबर 1 का विस्तारीकरण किया जा रहा है। पानी की टंकी का रिन्यूअल किया जा रहा है और पार्किंग और अन्य काफ़ी सुविधा निहालगढ़ स्टेशन को की पब्लिक को मिलेगी। कुछ सुविधाओं का अभाव है, अभी एस्केलेटर की आवश्यकता है, सीढ़ी जो ऑटोमेटिक सीढ़ी है वो भी बननी चाहिए और कुछ गाड़ियों का ठहराव भी किया जा रहा है। इसके अलावा कार पार्किंग की सुविधा और पे एंड यूज की सुविधा भी निहालगढ़ स्टेशन पर नहीं है।
खबर अलीगढ़ से है, जहां जिला अस्पताल के डेंगू वार्ड में डॉक्टरों की कमी है, जिसके कारण मरीजों को इलाज करने में काफी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। तो वहीं जिला अस्पताल में इलाज कराने आए मरीजों को स्टाफ के कर्मचारियों ने डॉक्टरों की कमी को देखते हुए इलाज करने से इनकार कर दिया।
इनको प्रॉब्लम थी, कल से परेशान था, इसके थोड़ा ये तकलीफ थी, तो ये बच्चा बोला कि मैंने चलो वहाँ चलते हैं मलखान में, तो इसे मलखान में ले आए। इसके लिए हम अब लाने के बाद यहाँ पर लाते हैं तो ये बोलते हैं कि यहाँ पर डॉक्टर नहीं है, इसे प्रॉब्लम है, इसकी प्लेटें गिर गई, डेंगू को शिकायत है।
क्या हुआ, क्या क्या तकलीफ? डेंगू हुआ,
अब ये ना तो चेकअप कर रहे हैं ना एंट्री कर रहे हैं इसकी।
क्या कह रहे हैं?
ये कह रहे हैं कि आप पर्चा बनवा के वहाँ चले जाइए दीनदयाल, हम कहाँ जाएंगे बताइए, अब यहाँ आए तो यहाँ देखेंगे वहाँ जाएंगे, पता नहीं। ये तो ये बताएंगे ना, ये डॉक्टर लोग इनकी किस लिए बैठे हैं यहाँ पर, हम थोड़ी बताएंगे, ये तो इनके बस
डेंगू के मरीज एडमिट नहीं हो रहे हैं।
पता ही कुछ नहीं, मना कर दिया उन्होंने डायरेक्ट। अब बताओ उनसे क्या कहें हम।
चंदौली में सदर कोतवाली क्षेत्र के नवही पुलिया के पास पुलिस की टीम ने 462 ग्राम हीरोइन के साथ एक तस्कर को गिरफ्तार किया है। जानकारी के मुताबिक बरामद की गई हीरोइन की कीमत 46 लाख रुपए बताई जा रही है। बता दें, आरोपी हीरोइन हेलमेट में छिपा कर ले जा रहा था।
जनपद चंदौली में पुलिस अधीक्षक महोदय के निर्देशन में मादक पदार्थों की तस्करी के विरुद्ध प्रभावी रोकथाम की कार्रवाई करने के लिए एवं इसमें लिप्त शातिर अपराधियों की गिरफ्तारी के लिए सघन एवं सार्थक अभियान चलाया जा रहा है। इसी क्रम में कल शाम को सीओ सदर के नेतृत्व में स्वाट टीम प्रभारी और इंस्पेक्टर चंदौली की टीम थी। इन लोगों ने एक अंतर्राज्यीय तस्कर को नवी पुलिया के पास शाम को गिरफ्तार किया है, जिसके पास से हेलमेट में छुपा कर ले जाया जा रहा लगभग 462 ग्राम हेरोइन नामक मादक पदार्थ बरामद हुआ है, जिसकी अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कीमत लगभग 46 लाख रुपए है। और ये अंतर्राज्यीय तस्कर बिहार प्रांत के कैमूर जिले का रहने वाला है, जिसका नाम श्री श्याम कुमार गुप्ता है। इनके आपराधिक इतिहास को और इनकी बाकी मतलब इनके साथ जो भी अंतर्राज्यीय तस्कर लिप्त हैं, इनकी कार्रवाई इनके साथ सहयोगी हैं, उसकी हम लोग छानबीन कर रहे हैं। पुलिस अधीक्षक महोदय द्वारा इस शानदार सफलता को अंजाम देने वाली टीम को 25,000 रुपये के नकद पुरस्कार से पुरस्कृत करने की घोषणा की गई है।
गाजियाबाद में बदनाम हुई खाकी पुलिस, पुलिस की अवैध वसूली की पोल खोल रहा सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो। आपको बता दें कि खोड़ा थाने की लोधी चौकी पर तैनात चौकी इंचार्ज और सिपाही पर भ्रष्टाचार और वसूली का आरोप लगा है। महिला छेड़छाड़ के आरोपी को बचाने के लिए पुलिस ने 20,000 रुपए लेकर कार्रवाई की। वायरल वीडियो की जांच कर दोनों आरोपियों पर कार्रवाई की जाएगी।
अलीगढ़ में थाना बन्ना देवी क्षेत्र के अंतर्गत सूत मिल चौराहा बस स्टैंड पर संदिग्ध परिस्थिति में एक रोडवेज कर्मचारी का शव मिला है। आपको बता दें कि शव मिलने से हड़कंप मच गया। वहीं स्थानीय पुलिस ने पहुंचकर जांच पड़ताल करना शुरू कर दिया, जिसका पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। वहीं मृतक के परिजनों ने हत्या की आशंका जताई है। साथ ही मृतक के बेटे का कहना है कि मेरे पिता की मृत्यु की जांच कर दोषियों को कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए।
सर पता नहीं सर, परसों मेरे से मिल के आए थे घर पे ही सर, गाड़ी भी रोकी थी इन्होंने और मेरे से मिल के भी आए थे, पानी वानी भी पी के आए थे सर। खैर सर आज सुबह मेरे पास फ़ोन गया है, यहीं से किसी ने किया है कि आपके पापा ख़त्म हो गए हैं।
तो कुछ पता लग रहा कैसे ख़त्म हुआ?
सर कोई पता नहीं लग पा रहा है सर।
अलीगढ़ में सियाखास निवासी 2 दिन पहले जिलाधिकारी इंद्र विक्रम सिंह के पास पहुंचे। इस बुढ़ापे में उनका कोई सहारा नहीं है, आर्थिक स्थिति भी ठीक नहीं है, आंखों से दिखाई भी नहीं दे रहा है, जिससे वह अपना जीवन चलाने के लिए मजदूरी भी कर लें। डीएम से मदद की गुहार लगाने पहुंचे। बुजुर्ग को डीएम ने अपनी ही गाड़ी से नेत्र चिकित्सालय भेजवाया। प्रशासनिक अधिकारी मधु लहरी ने निर्देश पाकर गांधी क्षेत्र चिकित्सालय के चिकित्सकों से बुजुर्ग की आंखों की जांच कराई और ऑपरेशन भी कराया। अपनी दोनों आंखों से पूरी तरह से अच्छे से देख सकते हैं। वहीं बुजुर्ग ने डीएम को धन्यवाद कहा।
ऑपरेशन हो गया बाबा?
हाँ, हो गया था।
क्या समस्या थी?
ये आँखों की रोशनी बिल्कुल गई हुई थी।
फिर
अब आँखों की रोशनी के लिए मैंने कराया है।
तो कहाँ गई थी आप?
मैं गया था पहले दीनदयाल, फिर गया था मैं उन कमिश्नर साहब के यहाँ, वहाँ से उन्होंने मुझे भेजा है और डीएम साहब के यहाँ पहुँचा, डीएम साहब ने मुझे यहाँ भेजा है।
कहाँ? तो ऑपरेशन हो गया?
हो गया साहब, हो गया और बहुत अच्छा हुआ है साहब।
सिया खास का रहने वाला है, अलीगढ़ में बरौली जवा क्षेत्र का। वो जिला अधिकारी और कमिश्नर साहब के पास अपनी व्यथा को लेकर के गया था कि उसकी आंख से बहुत दिन से दिखाई नहीं दे रहा है और उसके घर परिवार वाले कोई उसकी आंख का इलाज कराने की दिलचस्पी नहीं ले रहे हैं, ना उसके पास पैसा है और ना कोई परिवार में सदस्य है जो उसका उपचार करा सके। तो जिला अधिकारी ने उसकी व्यथा सुनते हुए तत्काल अपनी गाड़ी से जो है गांधी आई हॉस्पिटल यहाँ भेजा और उन्होंने मुझे फ़ोन किया वहाँ से कि इस रोगी का इलाज पूर्णतः निःशुल्क तरीके से और बहुत उत्तम स्तर का कराया जाए।
कल कोई व्यक्ति थे, नाम मैं इस समय याद नहीं मुझे, वो ओमवीर सिंह जी, वो कमिश्नर साहब के पास पहुंचे थे और उनको एक आंख से बिल्कुल दिखाई नहीं दे रहा था, क्योंकि उनके परिवार में कोई ऐसा व्यक्ति नहीं था जो उनकी मदद कर सकता, गरीब भी थे। तो वो कमिश्नर साहब ने उनको मेरे पास भेजा कि इसको कोई निःशुल्क चिकित्सा इनकी हो सके तो व्यवस्था की जाए। तो उसको हमारे पास आने पर उनको हमारे द्वारा डॉक्टर से बात करके वहाँ भेजा गया था गांधी नेत्र चिकित्सालय में। और चूँकि जिलाधिकारी गांधी नेत्र चिकित्सालय का अध्यक्ष होता है, तो मैंने आदेश किया था कि इनका निःशुल्क ट्रीटमेंट किया जाए, जो भी खर्चा आएगा वो हॉस्पिटल खुद वहन करेगा। तो उनका ऑपरेशन आँख का हो गया है और डॉक्टर ने मुझे फ़ोन करके अभी बताया है 2 घंटे पहले कि उनका ऑपरेशन सफल रहा है और उनसे कोई चिकित्सीय व्यय नहीं लिया गया है और पीड़ित व्यक्ति से संतुष्ट है।
उत्तर प्रदेश में फायर विभाग के लिए सरकार द्वारा अध्यादेश पारित होने के बाद अब विभाग को बहुत से विशेष अधिकार मिलेंगे। आपको बता दें, 1944 में अंग्रेजों द्वारा विभाग के कायाकल्प में बदलाव किया गया था, तब से वही सुविधाएं और कानून लागू था। लेकिन अब सरकार द्वारा तमाम बदलाव किए गए, जैसे किसी भी प्रतिष्ठान या बिल्डिंग परिसर में आग के कारण किसी की मौत हो जाने की स्थिति में उसके मालिक को मुआवजा देना होगा। तो वहीं विभाग को किसी भी परिसर में निरीक्षण करने के साथ साथ कमियां मिलने पर उसे सीज करने का भी अधिकार होगा। इसके साथ ही आज prime tv की तरफ से लखनऊ के मुख्य अग्निशमन अधिकारी मंगेश कुमार ने इस खास अध्यादेश को लेकर बातचीत की। आइए सुनाते हैं आपको।
उत्तर प्रदेश फायर और इमरजेंसी सर्विस को एक नया रूप मिला है। इस वक्त हमारे साथ सीएफओ मंगेश कुमार जी हैं, इनसे ही ज़्यादा बात करेंगे। सर, ये क्या है पूरा अध्यादेश जो सरकार लाई है, इसमें बहुत सारी चीज़ें जो हैं फायर सेफ्टी को मिलने वाली है, कुछ एडवांस टेक्नोलॉजी से लेकर क्या सब चीज़ें हैं सर?
देखिए, सबसे पहले हमारे यहाँ जो फायर सर्विस एक्ट बना था 1944 में बना था, जब देश आज़ाद भी नहीं हुआ था।
जी।
तो उससे पहले का जो है हमारा फायर सर्विस एक्ट बना था और उसके बाद जो है 2005 में बना है।
जी।
तो जो 1944 में बना था हमारा फायर सर्विस एक्ट, तो उसमें केवल कवाल टाउन के लिए था कि जो बड़े बड़े शहर जैसे लखनऊ है, कानपुर है, इलाहाबाद है, आगरा है, ये सब कुछ शहर थे, केवल उन्हीं की आग बुझाने के लिए था। धीरे 1944 और अब तक बहुत सारा जो है चीज़ें डेवलपमेंट हुई है हमारे भारत देश में और अलग अलग इंडस्ट्री आई हैं बहुत, और हाई राइज बिल्डिंग आजकल बड़ा कॉन्सेप्ट आ रहा है। अब तो 100-100 मीटर तक जो है हाई राइज बिल्डिंग जा रही हैं। तो इससे फायर सर्विस का चैलेंज बहुत बढ़ गया है और वो इतनी सारी इंडस्ट्री जो है आ रही थी तो फायर सर्विस का चैलेंज बढ़ गया। हमारे पास जो 1944 एक्ट और 2005 एक्ट, उस पर जो है वो ढंग से प्रभावी नहीं हो पा रहा था।
और एनओसी का जो है ये एक भी एक चैलेंज है, और एनओसी हम के लिए हम किसी को बाध्य नहीं कर सकते, ना ही 1944 में थी ये व्यवस्थाएँ एनओसी संबंधित, और ना ही हमारे जो है 2005 में थी। 2005 में जो है 15 मीटर से नीचे के लिए जो है हम किसी को बाध्य भी नहीं कर सकते थे। एनओसी के लिए तो बाध्य नहीं कर सकते, लेकिन 15 मीटर से नीचे की जो बिल्डिंगें हैं उसमें कोई कार्रवाई भी नहीं कर सकते। 2005 एक्ट जो है वो 15 मीटर से ऊंची जो बिल्डिंग है उनके लिए जो है कार्रवाई के लिए बोल रहा है।
सर, ऐसे बहुत सी जगह है कि कभी-कभी ऐसा होता है कि छोटी मोटी जगह पे आग लग जाती है, लेकिन फायर ब्रिगेड की गाड़ियाँ वहाँ पर नहीं जा पाती, चाहे अतिक्रमण समझिए, तो उस चीज़ को सर कैसे मैनेज किया जाएगा? क्योंकि कई बार हमने ये भी देखा है कि जो बाज़ारों में आग लग जाती है, छोटी मोटी घटना हो जाती है, तो वो जो गाड़ी है दमकल की वहाँ तक नहीं पहुँच पाती। तो सर इस चीज़ को कैसे मैनिपुलेट करेंगे, मैनेज करेंगे आप लोग, क्योंकि बहुत बड़ा चैलेंज ये भी होता है।
नहीं, एक्चुअली ये तो जो पहले से ओल्ड जो बस गए हैं उसमें तो बड़ा हटाना बहुत मुश्किल है, बट उनके लिए ये है कि ये एक्ट जो है उनको ये रेस्पॉन्सिबिलिटी दे रहा है कि आप अपने फायर फाइटिंग सिस्टम जो है उसको बिल्कुल दुरुस्त रखें। अगर उनको दुरुस्त रखेंगे तो पहली बात तो आग लगनी नहीं चाहिए, इनकेस अगर लग गई तो वहाँ पर जो है उसको चल सकें वो सिस्टम। दूसरा, हम ओनर और ऑक्यूपायर फायर सेफ्टी ऑफिसर रखने के लिए भी बाध्य है। अब उस जो सिस्टम लगा हुआ है उसको कार्यशील दशा में रखने के लिए, मेंटेन करने के लिए एक फायर सेफ्टी ऑफिसर ओनर और ऑक्यूपायर रखेगा, और इनकेस अगर नहीं रखेगा तो उसके लिए जो है जुर्माना और दंड का प्राविधान है। और अगर फायर फाइटिंग सिस्टम भी अगर नहीं किया तो उसके लिए भी दंड और जुर्माना का प्रावधान है इस एक्ट में। तो इसलिए जो है अब ओनर और ऑक्यूपायर की रेस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो अपना सिस्टम उसमें इंस्टॉल करे और ऑपरेशन कंडीशन में रखे और फायर सेफ्टी ऑफिसर रखे और क्वालिफाइड एजेंसी से ऑडिट कराने के बाद साल में 2 बार जो है सेल्फ सर्टिफिकेशन जो है फायर फाइटिंग सिस्टम का वो जो है प्रोवाइड कराए। पहले ये चीज़ नहीं।
सर लास्ट सवाल मेरा ये था कि सर एक अपनी तरफ से, विभाग की तरफ से एक लोगों को संदेश दे दिए, जो लोग जागरूक नहीं होते हैं, जिन्हें लगता है कि हम फायर विभाग से एनओसी नहीं लेंगे उसके बावजूद भी हम सुरक्षित है, कई बार देखा भी गया है, तो सर एक बार संदेश एक दीजिए और बेहतर संदेश।
नहीं, मेरा अनुरोध सभी लोगों से ये है कि मोस्टली आग जो लगती है वो इलेक्ट्रिकल की वजह से लगती है। तो अपने संस्थानों में जहाँ भी है, होटल है, हॉस्पिटल है, या कमर्शियल एक्टिविटीज़ हो रही हैं, या स्कूल है, कोई भी बिल्डिंग है कोई भी, उसमें जो है ऑडिट करा लें इलेक्ट्रिकल का, इलेक्ट्रिकल सेफ्टी से ऑडिट करा लें, क्योंकि बहुत सारे जो है पहले वायर बहुत पुराने डले हुए हैं, पहले कूलर वूलर चलते थे, अब बहुत सारे एसी जो है चलने लगे हैं, हर कमरे में एसी हो गया है और ओवरलोडिंग बहुत ज़्यादा हो गई है, सब लोग कंप्यूटर लैपटॉप वगैरह ये सब चीज़ें करते हैं, तो इतना वायर वही पुराने हैं।
तो इसलिए जो है मेरा अनुरोध है कि सबसे पहले तो अपने इलेक्ट्रिकल जो है उसको ऑडिट करा लें और वायर वगैरह वो बिल्कुल, आजकल तो वायर ऐसे आ रहे हैं कि वो कैच नहीं करते हैं, आपने देखा भी होगा। तो ऐसे वायर यूज़ करें, प्रॉपर रेटिंग के वायर यूज़ करें, प्रॉपर लोड जो है लोड बेयरिंग कैपेसिटी जो है उसकी जो है लोड लेने की वो यूज करें, MCB ELCB का यूज करें। तो उससे क्या है कि इलेक्ट्रिकल की वजह से जो आग लगती है वो नहीं लगेंगी। दूसरा जो है जागरूक रहें फायर फाइटिंग सिस्टम के प्रति, उनको चलाने का ज्ञान होना चाहिए। जैसे कि आप लोग कार लेते हैं तो कार का भी मेंटेनेंस करते हैं, तभी तो वो कार चलती रहती है। उसका प्रॉपरली उसमें मेंशन है कि 10 पे मेंटेनेंस कराना है, 20 पे मेंटेनेंस कराना है। तो जो सिस्टम कहीं अगर लगा हुआ है तो उसका मेंटेनेंस तो करना पड़ेगा, अदरवाइज़ वो चलेगा नहीं। तो इसलिए मेरा अनुरोध है कि और अगर कहीं अगर फायर सर्विस के सहयोग की ज़रूरत है तो हम लोग आपकी सेवा में सदैव तत्पर हैं, ट्रेनिंग के लिए, मॉक ड्रिल के लिए जो है। लेकिन जागरूक रहना और चीज़ों का ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे हमारे साथ CFO Mangesh Kumar ji, जिनका साफ तौर पर यह कहना था कि जो इस अध्यादेश है उसको आने के बाद, पारित होने के बाद फायर विभाग को काफ़ी एडवांस टेक्नोलॉजी मिलेगी। और उन्होंने ये भी कहा कि NOC को लेकर जो भी तमाम दिक्कतें थी वो हर साल में, हर 6 महीने में उन्हें अपने और ओनर को या फिर कोई भी प्रतिष्ठान का जो मालिक है उसे फायर विभाग को सौंपनी होगी। कैमरामैन दीपक के साथ सागर थापा, prime TV lucknow.
Lakhimpur Neemgaon कस्बे में एक कार में अचानक से आग लग गई। देखते ही देखते आग चारों ओर फैल गई। गनीमत की बात ये रही कि हादसे में कोई भी हताहत नहीं हुआ है। वहीं इस हादसे की जानकारी होते ही पुलिस मौके पर पहुंची और आस पड़ोस के लोगों की मदद से गाड़ी को बुझाया, लेकिन तब तक गाड़ी पूरी तरह जल चुकी थी।
गाड़ी चला के आए और गाड़ी खड़ी की और गाड़ी जलने लगी।
अच्छा, कहाँ गए थे?
गए थे जो है बेजम।
आके खड़ी किए, तुरंत आग लग गई थी।
हाँ, बस खड़ी करके दुकान पे आए, बता आगे लग गई।
कितना नुकसान हुआ है?
नुकसान 4-5 लाख का हो गया।
गाड़ी जली और?
गाड़ी जली, मकान जो है सब डैमेज हो गया।
उत्तर प्रदेश की खबरों में इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
आप देख रहे हैं।